या पुलीस अपना रवया कैसे दिखा रहा है ना ही आसू गैस छोड़ा जा रहा है ना ही वाटर केनन का परयोग किया जा रहा है डाइरेक्ट रर्वी एंटीपीसी के अभियार्थियों के उपर अंदाधून फाइरिंग की जा रहा है किया उनके जान के साथ खिलवार किया जा रहा है किया यह दरसा रही है कि सरकार अपने कामों और फाइदे के लिए जनता का इस्तिमाल करती है इससे पहले मैं आपको कुछ तस्वीरे दिखा रहा हूँ ये तस्वीर सिता मधी की है जहां पर RRB NTPC के छात्रों के धर्ना परदर्सन के वक ना आसू गैस ना वाटर केनन का परयोग किया जाता है बलकि डारेक्ट अंदादून फारिंग की जा रही है क्या अब या छात्र सरकार की नजर में अपरादी बनती जा रही है एक तरफ अपरादीयों को पकरते वक्त पुलिस परसासन की गोली नहीं चल पाती है लेकिन इन निर्दोस और निहत्ते अव्यारतियों पर गोलियां बरसाई जा रही है यह सब कहां तक सही है उसके बाद मैं आपको यह भी बता दूँ जहां पर अरारवी एंटी पीसी के छात अपने रिजल्ट से नाखूस होकर धरना परदर्सन कर रहे है वहाँ इन छात्रों को बेरहमी से पीटा जा रहा है तो कहीं गंदी गंदी गालियां दी जा रही है यह लोग पढ़े लिखे छात्र हैं क्या इनको गालियां देना उचीत है कहीं ऐसा करके सरकार अपरादियों को तो बढ़ावा नहीं दे रही है क्योंकि यह जब पढ़ाई लिखाई करके मेहनत करके एक्जाम को कौलिफाय करने वाले अवियार्थियों को नहीं मिलेगा तो आखिर यह करेंगे तो करेंगे क्या ऐसे में लोग अफरादी ही बनेंगे आखिर कीश तरीके से काम कर रही है सरकार आखिर क्यों इनकी बाते नहीं सुन रही है इनके उपर जिस तरह से डंडा वर्साई जा रही है, फाइरिंग की जा रही है आप ही बताईए कि इनके माता पिता के उपर क्या गुजर रही होगी जो इनको पढ़ने के लिए कहते थे, कुछ अच्छा बनने के लिए कहते थे बता दे कि इन अभ्यारतियों का आक्रोस थमने वाला नहीं है जिस तरीके से राजधानी पटना, गया, मुझपरपूर, बेगु सरय, नालंदा हर जगह से यह तस्वीरे सामने आ रही है यह बता रहा है कि अब सारे च्छात एक जूट हो गए हैं सरकार को अब अपने नीतियों को बदलना होगा जो नीती वो अपना रही है बार बार सिर्फ वो सिर्फ एक ही काम करके हर एक्जाम में हर पडिक्छाओं को लेकर कि एक ही काम किया जा रहा है पहले पडिक्छा लिया जाता है या फिर उसे रद कर दिया जाता है या फिर या गंदा खेल खेला जाता है आखिर या चात या अभियार्थी करेंगे तो करेंगे क्या इसको लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी रह जरूर दे क्योंकि आपकी रह हमारे लिए बहुत ही माइने रखती है RRB NTPC के अभियार्थियों की नराजगी कहां तक रही है और RRB NTPC के अभियार्थियों की नराजगी का अपडेट आप तक देते रहेंगे साथ ही हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब फिलाल अभिना सारिया को दीजिए इजाज़त देखते रहें तैनिकमधेपुरा.com